अस्सलाम friends, welcome to my channel. बहुत सारी वीडियोस इस पे दे चुका हूँ। जब you know शुरू शुरू में वीमोस आया था, फिर रेड फिंगर आया, फिर वो एक्स एट आया, you know इस तरह की चीज़ें। आज जो मैं बात करूँगा, फिर बात करूँगा वीमोस की। साले एक दूसरे के कॉम्पिटिटर है ना, इधर से वो उधर से फेंकता है कुछ नया, वो उधर से कुछ नया फेंकता है। सो, आज Vmos Pro की बात करूँगा। Vmos Pro, इसके अंदर ये इन लोगों ने भी बड़ा कमाल काम कर दिया कि आपको आठ, यानी आप एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, आठ android phone एक साथ चला सकते हैं। इन्होंने कैटेगरी कर दी, यानी अगर आप चार अगर आप नॉन रूटेड मोबाइल मतलब सॉरी नॉन रूटेड ऐप्स को रन करना चाहते हो तो उन्होंने उसके चार कैटेगरी अलग कर दी कि आप पहले इन्होंने दिया हुआ था version five point one point one something, अब इन्होंने ऐड किया है सेवन पॉइंट वन, यानी अपग्रेड किया है इसको भी, और रूटेड में भी, यानी कि चार पार्ट इन्होंने कर दिए नॉन रूटेड के लिए और चार पार्ट कर दिए इन्होंने रूटेड के लिए। यानी अगर आप root रूटेड एप्लीकेशन चलाना चाहते हो तो उसका एंड्रॉयड वर्जन पहले फाइव पॉइंट वन था, अब इन्होंने कर दिया सेवन पॉइंट वन, यानी अब ये सबके ऊपर सारी एप्लीकेशन एप्लीकेशंस के ऊपर काम करेगा, गारंटेड होगा ये बात। मैं बहुत कोई डिटेल में आपको नहीं समझाऊंगा क्योंकि सब जानते हैं वीमोस के बारे में, सिर्फ इसकी फंक्शनलिटी आपको समझा देता हूं किस तरीके से आपको इसका यूज़ करना है। वीडियो को लाइक कर देना यार, I love you all. अगर आप पहली मरतबा भाई के चैनल के चैनल के ऊपर आए हैं ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर बोलूँगा कि अपने मोबाइल की माँ बहन एक मत किया करो, root मत किया करो, उसकी वारंटी तबाह हो जाती है। तो ये इस तरह की एप्लीकेशंस किस काम आएंगी। इसके पहले मैंने ए ए एक्स एट दिया था मैंने आप लोगों को, उसके अंदर भी आप रूटेड यानी एप्लीकेशंस को और नॉन रूटेड एप्लीकेशंस को दोनों को चला सकते थे आप, मतलब सारी एप्लीकेशंस उस पर चल रही हैं। जिन भाइयों ने वो वीडियो नहीं देखी, कंप्लीट ट्यूटोरियल दिया था, उस वीडियो का भी लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, ज़रूर देखिएगा, आई बटन में भी आपको मिल जाएगा। और इस इस यानी इस वीमोस की बात कर रहा हूं मैं, वीमोस के अंदर भी अब इन्होंने कैटेगरीज कर दी हैं चार, यानी आप नॉन रूटेड चार android phone अपने पास अलग कर लो और चार उसी में आप जिसमें आप रूटेड एप्लीकेशन चलाना चाहते हो उसके वो आप अलग कर लो। मतलब हर चीज़ दे दी ना यार, सारी एप्लीकेशन चलेंगी, आपको गैलरी चलेगी, बट सब कुछ चलेगा। अपने मोबाइल को रूटेड यानी अपने ओरिजिनल डिवाइस को root करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। वारंटी तबाह करते हो, क्यों उसकी तबाह करते हो जब इस तरह की एप्लीकेशन है उसका फ़ायदा उठाओ। वीडियो को ज़रूर लाइक करना और एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, टेंशन मत लीजिएगा किसी भी चीज़ का। And I love you all. हम चलते हैं वीडियो की तरफ।
Yes guys, for downloading Vmos Pro version you need to go to Google search and type here Vmos alternative. जब आप गूगल पे लिखेंगे तो सबसे टॉप के ऊपर फर्स्ट सेकंड थर्ड पे आपको मेरी पोस्ट नज़र आएगी, बेस्ट ऑल्टरनेटिव ऑफ वीमोस। इस पोस्ट में आप जाएंगे, आराम से आपको Vmos Pro का download की ए पी के फाइल भी मिल जाएगी और इनकी वेबसाइट भी मिल जाएगी। याद रखिएगा, पहले इन्होंने लाइट वर्जन इसके अंदर ऐड किया था अपनी वेबसाइट के अंदर, जो कि तीन दिन बाद हटा दिया गया था। सो मैंने इसीलिए अपने भाइयों की आसानी के लिए वीमोस का जो ए पी के फाइल है वो इस अपनी वेबसाइट के अंदर मैंने डाल दी है, आराम से download कर लीजिएगा।
जी गाइज़, ये रहा
Vmos Pro, right. आप जब इसको ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, राइट। उसके बाद आप यहाँ पर करेंगे कंफर्म, राइट। कंफर्म करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपने क्या करना होगा, आपने स्वाइप लेफ्ट करना होगा, राइट। आप देख रहे हैं स्वाइप लेफ्ट करने के बाद सबसे नीचे आप देख रहे हैं कि एंटर Vmos Pro, इस पर हम करेंगे क्लिक। क्लिक करने के बाद हम इसको ऑथराइज ऑल पे क्लिक करेंगे, अलाउ कर देंगे। अलाउ करने के बाद अब आप आपकी मर्जी है, आप इसको ऑल टाइम अगर अपने मोबाइल में परमानेंटली यूज़ करना चाहते हैं तो ऑल टाइम पे कर दीजिएगा। मैं अपने केस के अंदर allow only while using the app इस पर करूँगा क्लिक और then allow कर दूंगा और इसको परमिशन देने के बाद अलाउ कर देंगे। तीन ऑप्शंस आपके सामने आएंगे, राइट। आप कोई भी चूज़ कर लो, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है, कोई भी चूज़ कर लो। मैं अपने केस के अंदर प्ले गीक मशीन जो सेकंड नंबर पे ऑप्शन है, राइट, क्योंकि इसके अंदर root का दिखा रहा है, राइट, तो मैं इस पे सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। उसके बाद फर्स्ट टाइम आपकी जो रोम इंस्टॉल होगी, तो फर्स्ट टाइम याद रखिएगा आपको इंस्टॉलेशन जो है वो थोड़ा सा मतलब it will it take three to five minutes, ये लोग खुद बोलते हैं, ठीक है, आपको वेट करना होगा। लेकिन जब आप एक दफ़ा रोम इंस्टॉल कर लोगे उसके बाद आपको जब भी आप वीमोस खोलोगे टक करके खुलेगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। एक और बात, मेरी बात सुन लेना, स्किप मत करना वीडियो को, कि आ, मैंने एक्स एट के ऊपर इसी की एक एक इसी की तरह एक एप्लीकेशन है, मैंने उस पर कंप्लीट ट्यूटोरियल दिया था। आप यकीन कीजिए वो वीमोस, मैं उसके बारे में अभी भी बोलता हूँ कि वीमोस से हल्की एप्लीकेशन है। उसके अंदर आप छः गूगल प्ले स्टोर चला सकते हैं, एक ही एप्लीकेशन को छः मरतबा यूज़ कर सकते हैं, छः उसकी फ्री ट्रायल ले सकते हैं, राइट। लिंक उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा, ज़रूर देखिएगा। <clears throat> यानी कि वो बाप है, वो एप्लीकेशन बहुत हल्की, मतलब वो वन जी बी में भी चलती है वो एप्लीकेशन, ऐसी कमाल की एप्लीकेशन है। तो उन जिन उन भाइयों के लिए कह रहा हूँ जिन भाइयों ने वो वीडियो नहीं देखी, ज़रूर उस वीडियो को देखिएगा। और एक और बात मैं आपको इसी वीमोस के बारे में बता दूं कि पहले इन्होंने अपना एक लाइट वर्जन दिया था और वो सिर्फ तीन दिन के लिए दिया था। उसके अंदर root फंक्शनलिटी थी, लाइट वर्जन के अंदर root फंक्शन मतलब थे उसके अंदर, बट उससे पहले जो उन्होंने लाइट वर्जन दिया था उसके अंदर root एक्सेस नहीं था। लेकिन तीन दिन के लिए इन्होंने जो एप्लीकेशन अपडेट किया था उसके अंदर दी थी, तीन दिन के बाद वो हटा दी गई थी। सो, इस एप्लीकेशन का जो लिंक है, राइट, मेरे ही लिंक से इसको download कीजिएगा। मैंने इसकी ए पी के फाइल में मतलब बना ली है, क्योंकि कुछ नहीं पता कि कल को ये लिंक आपको मतलब इनकी वेबसाइट पे मिले ना मिले, ये Vmos Pro को हटा दें या नहीं भी हटाएं, राइट। एनीवेज मैंने इसका ए पी के फाइल भी आ, मतलब अपने पास कर लिया है, तो आपको मेरे लिंक को फॉलो कीजिएगा और इसकी ए पी के फाइल अपने सीधी download करनी है, टेंशन नहीं लेना, सीधी ए पी के फाइल download करनी है, क्योंकि बाद में ये लोग आगे पीछे कर देते हैं। मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में अपने दोस्तों को मतलब आ, कोशिश करूंगा कि वीडियो को लंबा नहीं करूं, क्योंकि वीमोस के बारे में तो ऑफ कोर्स मेरे तकरीबन अब तो सारे भाई जानते ही हैं वीमोस के बारे में। तो मैं जो इसकी काम की चीज़ें हैं वो मैं अपने भाइयों से डेफिनेटली शेयर करता रहूँगा। देखें ये अब रोम को इंस्टॉल कर रहा है, ठीक है। फिर बता दूं कि फ़र्स्ट टाइम आपकी इंस्टॉलेशन होगी, जब आप दोबारा से वीमोस को ओपन करेंगे तो ये पंगे उस वक्त नहीं होंगे, ये सिर्फ फर्स्ट टाइम है, याद रखिएगा। अब इसके आगे जो फंक्शंस हैं वो समझ लीजिए कि वो किस तरीके से काम करेंगे, क्योंकि वो समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, राइट। और जिनके मोबाइल you know जिनके पास मेमोरीज़ अच्छी हैं, मतलब मोबाइल की स्पेस अच्छा है जिनके पास, उनके लिए तो ये एप्लीकेशंस यानी कि सोना होती हैं ना, हीरा होती हैं, सोना भी नहीं है कुछ, हीरा होती हैं इस तरह की एप्लीकेशंस। अब देखें ये बूट कर रहा है, नीचे आप पढ़ सकते हैं, नीचे लिखा हुआ है बूटिंग। ओके जी, आपके पास देखो इस तरह का इंटरफेस आएगा, यानी कि ये पूरा आपका एक सिस्टम, एक एंड्रॉयड सिस्टम आपको अलग से जनरेट कर रहा है। ओके जी, आपके पास ये सीन आ गया। हम यहाँ से करेंगे इसको ओके। ओके करने के बाद देखो ये आपका एक और android phone तैयार हो गया। अगर मैं इसके अंदर आपको दिखा दूं तो ये देखिए, मैं इसको यहाँ से करूँगा ओके। ओके करने के बाद अब ये आप वीमोस का वो देख रहे हैं, मैं इस पर करूँगा क्लिक। क्लिक करने के बाद मैं जाऊँगा इसको करूँगा, देखें ये भी स्टॉप, यानी कि जो आप देख रहे हैं स्टॉप लिखा हुआ है, इसका मतलब ये कि रनिंग, ये इस वक्त काम कर रहा है, काम हो रहा है इस पर। होम पे हम करते हैं क्लिक। क्लिक करने के बाद हम वापस यहाँ पर जाएंगे, उसके बाद ट्रांसफ़र में जाएंगे। ट्रांसफ़र में जाने के बाद आपके मोबाइल्स के अंदर, आपके अपने ओरिजिनल फ़ोन के अंदर, सब जानते हैं, मैं इसलिए दिखाऊंगा कुछ नहीं, आप अपनी जो आप एप्लीकेशंस यूज़ कर रहे हैं अपने अपने एंड्रॉयड ओरिजिनल Android device के अंदर, उन एप्लीकेशंस को यहाँ पर आप इंपोर्ट कर सकते हैं इस वाले यानी कि वीमोस के अंदर, राइट। और वीमोस के अंदर अगर आपने कुछ किया है तो वो आप एक्सपोर्ट भी कर सकते हो। ठीक हो गया, एक चीज़ तो ये हो गई। यहाँ से हम आते हैं बैक, बैक आएंगे यहाँ से। यहाँ से अब हम क्या करेंगे, देखिए मैं आपके सामने एक चीज़ करके दिखाता हूँ। हम पहले मैं इसको ऊपर करता हूँ और इसको मैं हटाता हूँ, और ये अपने मोबाइल से मैंने बैक का बटन दबाया, राइट। यहाँ से हम इसको सबको हटा देते हैं। हटाने के बाद मैं दोबारा से वीमोस खोलूंगा। अब आप समझिएगा चीज़ को, जो मैं आपको चीज़ दिखाना चाह रहा हूँ, क्योंकि ये भी समझना बहुत ज़रूरी है। ओके, अब हम आएंगे यहाँ पर, देखो ये लिखा हुआ है कि ऐड वर्चुअल मशीन, इस पर आप करोगे क्लिक। क्लिक करने के बाद आपके पास देखो कैटेगरीज आ गई, दो कैटेगरीज। एक ऊपर आप देख रहे हैं कि चार कैटेगरीज इन्होंने दी हुई हैं कि ROM five point one lite, right, ROM seven point one lite, ठीक है, ऊपर और नीचे। अब अगर आप सिर्फ वीडियो को स्किप मत करना, मेरी बात को समझ लेना, क्योंकि मैं लंबी वीडियो को नहीं करना चाहता। फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल अगर आपका मोबाइल रूटेड है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर आपका मोबाइल रूटेड है और कुछ ऐसी एप्लीकेशंस हैं जो नहीं चलती रूटेड मोबाइल्स के अंदर, उन एप्लीकेशंस को चलाना चाहते हो तो ऊपर वाली जो चार हैं, चारों में से किसी को भी download कर लो, ठीक है, चाहो तो चारों को download कर लो, चार अलग एंड्रॉयड सिस्टम बन जाएंगे तुम्हारे, ठीक है, उन एप्लीकेशंस को चला सकते हो। अगर तुम्हारा मोबाइल रूटेड है तो ऐसी एप्लीकेशन को चला सकते हो कि जो रूटेड डिवाइस के ऊपर नहीं चलती। ठीक हो गया, क्लियर हो गई बात। उसके नीचे आप देख रहे हो गीक, ठीक है। अब यहाँ पर फॉर एग्जांपल जैसे आप ये देख रहे हो वर्जन आप देखो फाइव पॉइंट वन, यहाँ पर आप देखो रोम सेवन पॉइंट वन, यानी कि वर्जन इन्होंने अपग्रेड किया है वर्जन, ठीक है, आप चारों download कर लो। अब देखो यहाँ पर इन्होंने एक छोटी सी एक इसको पंगा बोल लो या सेट मतलब कुछ बोल लो, इन्होंने क्या सीन रखा है, ये तो इन्होंने दे दिया कि आप ऐसे ही download कर लो, टेंशन नहीं है।
ऊपर वाले भी आप आराम से ऐसे ही मतलब वो कर लो, टेंशन नहीं है उसकी, ठीक है। अभी क्या है कि अगर आप एंड्रॉयड यानी कि seven point one Android version आप यूज़ करना चाहते हैं, राइट, आपको पता है कि सेवन पॉइंट वन के वर्जन के अंदर सारी एप्लीकेशंस काम करेंगी जो और दूसरे इसमें फाइव पॉइंट वन के अंदर काम नहीं करती। तो वो एप्लीकेशंस भी प्ले स्टोर पे आपको नज़र नहीं आती जो फाइव पॉइंट वन के अंदर होती हैं, राइट। और जो अपग्रेड वाली एप्लीकेशंस होती हैं वो आपको फाइव पॉइंट वन के अंदर नज़र नहीं आती हैं। तो सेवन पॉइंट वन अगर तुम लोग download कर लोगे तो उसके अंदर सारी वो एप्लीकेशन नज़र आएंगी जो मतलब अपडेटेड होती हैं, नई होती, नई एप्लीकेशन नज़र आएंगी, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया है कि अगर मैं इसको यहाँ पे, आप इसको यहाँ से download कर लो, ठीक है। download करने के बाद एक एक चीज़ मैं आपको अपने भाइयों को और दिखा दूं कि आप ये देख रहे हो, प्रोफाइल में जाओगे, आप करोगे साइन अप। अब साइन अप पे आप क्या करोगे कि अपना एक अकाउंट यहाँ पे आप साइन अप कर लो। मुझे नहीं पता, मैंने ये बिल्कुल भी नहीं करके देखा कि ये लोग कितना फ्री ट्रायल दे रहे हैं, मतलब सात दिन का दे रहे हैं, एक महीने का दे रहे हैं, एक दिन का दे रहे हैं, मुझे कुछ नहीं पता। सो आप ट्राई करके देख लेना। इसका एक ऑल्टरनेट बता देता हूँ, अगर ये सात दिन का ट्रायल दे रहे होंगे तो तुम ऑल्टरनेटिव यानी कोई दूसरी ईमेल से जाके बनाओ, टेंशन नहीं है, राइट। आप फेक ईमेल्स यूज़ कर लो, राइट। बहुत सारी चीज़ें हैं, वो आप सब जानते हैं, मुझे कुछ दिखाने की और बताने की ज़रूरत ही नहीं है। सो आप इस तरह कर लेना। बट ये इन्होंने अपडेट किया है, बहुत ही ज़बरदस्त ये आ, इन्होंने इनकी इनकी वीमोस की तरफ से ये अपडेट्स हैं। सो इसका एंजॉय कीजिए। मैं इसकी डिटेल के अंदर बिल्कुल भी नहीं जाना चाहता था कि भैया आपको एक एक चीज़ खोल के दिखाऊं, सब वीमोस के बारे में जानते हैं। नीचे वाला पार्ट रूटेड है, राइट, root की तमाम एप्लीकेशन चलाओ, इवन वाईफाई सब कुछ चलेगा। इन्होंने Android version seven point one दे दिया यहाँ पर, ठीक है। सो एंजॉय करो, वीडियो को लाइक करना मत भूलना। मिलता हूँ किसी अच्छी वीडियो अच्छे टॉपिक के साथ। बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।